से ही भव्यता के परिचायक है और समय के साथ भव्यता से वंचित भी। तो वही राम जन्मभूमि से ही कुछ दूर विभीषण कुंड मोहल्ले में रामायण भवन इसका एक अनूठा उदाहरण है, जहाँ पर दीवारों पर पूरी रामायण अंकित है। यहाँ पर रामायण भवन की संगमरमर की दीवारों पर सातों कांडों, छियासी श्लोक, 4608 चौपाइयां और एक हजार चौहत्तर दोहे, साथ में 207 सोरठे लिखे हुए हैं। रामायण मंदिर के केंद्रीय कक्ष में भगवान श्री राम और माता सीता, साथ में लक्ष्मण की एक बहुत ही खूबसूरत प्रतिमा भी स्थापित है। और इस रामायण मंदिर की रम्यता इतने से ही पूर्ण नहीं होती है। रामायण रामायण मंदिर में भी श्री रामचरितमानस के साथ साथ तुलसीदास की विनय पत्रिका और कवितावली के संपूर्ण पद भी लिखे हुए हैं, जहाँ पर मंदिर के कण-कण में राम बसते हैं।
एक भजन की वो पंक्तियाँ, नगरी हो अयोध्या सी, रघुकुल सा घराना हो, चरण हो राघव के, जहाँ मेरा ठिकाना हो। ऐसे कोई नहीं कहता है। रामनगरी अयोध्या विविधताओं भरी नगरी है। यहाँ के कण कण में, यहाँ के रोम रोम में भगवान श्री राम समाते हैं, भगवान श्री राम बसते हैं। आज आपको एक ऐसे मंदिर से रूबरू कराएँगे जहाँ की दीवारों पर श्री रामचरितमानस अंकित है। लाख द्वारा ये निर्मित किया गया हुआ ये मंदिर इतना दिव्य है, इतना भव्य है कि इसका रोम रोम भगवान श्री राम को समर्पित। मैं आपको तस्वीरें दिखाना चाहूँगा। यही वो मंदिर है जिसका नाम देखिए लिखा हुआ है श्री रामायण भवन विभीषण कुंड अयोध्या। ये एक ऐसा मंदिर है जहाँ पर भगवान श्री राम रोम रोम में विराजते हैं। यहाँ के कणकण में भगवान विराजते हैं। ये तस्वीरें हैं। यहाँ की जो दीवार है उस दीवारों पर पूरी श्री रामचरितमानस अंकित की गई है। तो वहीं से सटा हुआ एक मंदिर है जिसमें पूरी श्रीमद् भागवत अंकित है। विविधताओं भरा यह मंदिर है। जो भी रामनगरी अयोध्या पहुँचता है बरबस वो पहुँचता है इस मंदिर और यहाँ की महिमा का, यहाँ की गरिमा का गुणानुवाद करता है। हमारे साथ में महाराज जी हैं, मैं महाराज जी से भी जुड़ूँगा, वो दिखाएँगे किस तरह से यहाँ पर एक एक महाराज जी बहुत बहुत स्वागत है आपका।
हम्म,
जी देखिए किस तरह से पूरे मंदिर में श्री रामचरित मानस अंकित किया गया है। कहाँ से शुरुआत हुई महाराज जी, आप मुझे बताइएगा, क्योंकि हमारे इंडिया न्यूज़ के दर्शक उनको मैं एक एक तस्वीरें दिखाना चाहूँगा किस तरह से यहाँ पर जो तैयारियाँ हैं।
यहाँ से देखेंगे।
जी, यहाँ
हाँ हाँ।
महाराज जी का कहना है कि यहाँ से श्री रामचरित मानस का जो ये पाठ है यहाँ से शुरू होता है। किस तरह लिखा गया है, श्री गणेशाय नमः, श्री जानकी बल्लभो विजयते श्री रामचरित मानस प्रथम सोपान बालकांड। यहाँ से बालकांड शुरू होता है, वर्णानामार्थ संघानाम रसानाम छंदसामपि। देखिए किस तरह से यहाँ की दरो दीवार पर भगवान श्री राम विराजते हैं। यहाँ की दरो दीवार पर पूरी श्री रामचरित मानस अंकित है। आपको एक एक कांड से रूबरू कराएँगे। मैं महाराज जी बताएँगे किस तरह से यहाँ पर एक एक कांड अंकित किया है। महाराज जी अब चलते हैं अगले उस पे, अगला कौन कांड यहाँ पे है जो द्वितीय सोपान है इसका, वो हम जानना चाहेंगे कि किस तरह से अब अगला आता है अब बाल कांड, यानी द्वितीय कांड जो है वो बाल कांड है। देखिए किस तरह से यहाँ पर लिखा गया है।
हाँ बालकांड प्रथम है।
जी। अच्छा अच्छा।
बालकांड यहाँ समाप्त है।
अच्छा।
यहाँ से अयोध्या कांड चला।
यहाँ से अयोध्या कांड शुरू होता है। देखिए दीवारों पर पूरे यहाँ पर जो द्वितीय कांड है अयोध्या कांड शुरू होता है और पूरी दीवारों पर इसकी चौपाइयां अंकित हैं, जो दोहे हैं उसको अंकित किया गया है और कितनी देखो दिव्यता के साथ, कितनी भव्यता के साथ इसको अंकित किया गया है। अब चलेंगे जो तृतीय सोपान है उसको जानेंगे कि उसका शुरुआत कहाँ से हुआ है और कितनी जी जी अयोध्या कांड यहाँ पे समाप्त होता है और यहाँ से शुरू होता है अरण्य कांड। देखिए तृतीय सोपान यहाँ से शुरू होता है। ये पत्थर की दीवार है जिस पर ये खूबसूरत कलाकृति उकेरी गई है, खूबसूरत शब्दों को यहाँ पर उकेरा गया है। ये पूरी चौपाइयां हैं, दोहे हैं, छंद है, सोरठा है। यहाँ पर देखिए किस तरह से यहाँ पर तृतीय सोपान समाप्त होता है और चतुर्थ सोपान यहाँ से शुरू होता है किष्किंधा कांड। आपको मैं फिर से तस्वीरें दिखाना चाहूंगा कि किस तरह से यहाँ पर दीवारों पर पूरी श्री रामचरितमानस अंकित की गई है। अब चलेंगे पांचवें सोपान की तरफ। पांचवा सोपान यहाँ पे कहाँ पर अंकित किया गया है उसकी भी आपको हम तस्वीरें दिखाएंगे कि किस तरह से यहाँ पर पांचवा सोपान शुरू हुआ है। और यहाँ पर देखिए शुरू हुआ है पंचम सोपान सुंदरकांड। देखिए किस तरह से खूबसूरत शब्दों का यहाँ पर आ, कितने खूबसूरत ढंग से इन शब्दों को उकेरा गया है श्री रामचरितमानस के। देखिए यहाँ पर लिखा है श्री गणेशाय नमः, श्री जानकी बल्लभो विजयते, पंचम सोपान सुंदरकांड। फिर श्लोक शुरू होता है शांतम शास्त्रम प्रेमे मनगम निर्वाण शांति प्रदम ब्रह्म शंभु फणीन्द्र सेव्य मनसम वेदांत वेदम विभुम रामाख्यम जगदीश्वरम सुरगुरम माया मनुष्यम हरि वंदेहम करुणाकरम रघुवरम भूपाल चूड़ामणि। पूरा श्लोक यहाँ पर अंकित है और यहाँ पर आकर ये सुंदरकांड का पाठ यहाँ पर समाप्त होता है। देखिए आपको लगातार हम तस्वीरें दिखाएंगे। और फिर यहाँ से शुरू होता है षष्ठम सोपान लंका कांड शुरू होता है। देखिए किस तरह से यहाँ पर जो श्री रामचरितमानस चौपाइयां हैं उनको यहाँ पर दीवारों पर उकेरा गया है। ये पूरे दीवार में सभी सातों कांडों को वर्णित किया गया है। अब चलेंगे हम जो सातवां कांड है रामायण, उसको हम आपको दिखाएंगे कि यहाँ से कैसे सातवां कांड शुरू होता है। जी यहाँ पर लंका कांड समाप्त होता है। अब शुरू करेंगे आगे आ, जो आ, सातवां कांड है वो शुरू होता है यहाँ से। देखिए किस तरह से उत्तर कांड यहाँ से शुरू होता है। देखिए दीवारों पर चौपाइयां इतनी खूबसूरत लग रही, लग रहा है जैसे यहाँ के रोम रोम में भगवान श्री राम विराजित हो रहे हैं। देखिए पूरी दीवारों पर पूरी श्री रामचरितमानस अंकित हुई है। और महाराज ये मंदिर कब का बना हुआ है?
इकतीस इकतीस सन
अच्छा ये अच्छा ये दीवारों पर कैसे लिखा गया है थोड़ा?
ये सब रांगा भरा है सब।
अच्छा मैं चाहूँ थोड़ा दिखाएं आप हमारे दर्शकों को दिखाएं किस तरह से।
देखिए यहाँ देखिए यहाँ समाप्त।
अच्छा यहाँ पे ये उत्तरकांड समाप्त हो गया है, यहीं पे विराम होता है श्री रामचरितमानस का।
और हम आपको लगातार हम तस्वीरें दिखाएंगे। जो आप तस्वीरें दिख रहे हैं महाराज जी, इन्होंने ही इस खूबसूरत मंदिर को बनवाया है। देखिए, आप जिनको तस्वीरों में देख रहे हैं, यही वो महाराज हैं जिन्होंने इस ऐतिहासिक मंदिर को बनाया है, जहां के रोम रोम में भगवान श्री राम विराजित हैं। अब महाराज जी मुझे दिखाइए कि किस ढंग से इसको बनाया गया है और कैसे लिखा गया है इन चौपाइयों को, क्योंकि और भी तमाम मंदिर जहां पर
बाल कांड इधर है।
जी जी देखिए पूरे जो पूरी मंदिर है, पूरी जो मंदिर है यहाँ पर, यहाँ के कण कण में, यहाँ के रोम रोम में भगवान श्री राम विराजित होते हैं। आपको और भी मैं तस्वीरें दिखाऊंगा लगातार, किस तरह से यहाँ पर दीवारों में श्री रामचरितमानस को अंकित किया गया है। देखिए आपको तस्वीरें दिखाऊंगा मंदिर की कि किस तरह से देखिए यहाँ पर भगवान श्री राम खूबसूरत छवि यहाँ पर विराजमान है, खूबसूरत विग्रह विराजमान है। देखिए चारों भाई माता जानकी के साथ यहाँ पर विराजमान है। पूरी जिस तरह कहते हैं ना कि भगवान श्री राम उस रामायण में विराजित होते हैं, एक एक शब्द में विराजित होते हैं। यहाँ आप तस्वीरें देखो किस तरह से यहाँ के कण कण विराजित होते हैं। महाराज जी किस चीज से लिखा गया है, मुझे थोड़ा उसको भी दिखाएं आप कि
रांगा भरा हुआ है।
कौन सा रंग है, मुझे थोड़ा
देखिए रांगा है ये।
जी जी
ये तार इसी को बनाया गया है इससे।
किस चीज से बनाया गया महाराज जी?
इसमें यंत्र से बनाया जाता था। इतना बड़ा रेती रहता था, उसमें छेद रहता था, उसी हिसाब से तार ने बनाया जाता था।
जी अच्छा, मैं आपको तस्वीरें दिखाना चाहूंगा कि ये जो आप तार देख रहे हैं, दिखाइए थोड़ा इसको शक्ति भाई, किस तरह से ये तार है, एक यंत्र के माध्यम से ये तार बनाए जाते रहे हैं और तार बनाकर इन्हीं तारों के माध्यम से ये अक्षर भरे गए हैं।
हम्म। वहाँ सब अक्षर भरा गया है।
ये अक्षर जो इसी रांगे के द्वारा लिखे गए हैं। जी,
ये तार ये है, ये देख रहे हैं।
ये ये रांगा है, इसी रांगे के द्वारा इस पत्थर पर श्री रामचरितमानस पूरी चौपाइयां उकेरी गई। महाराज जी ये क्या है अभी?
ये सिल्ली है रांगा का।
अच्छा, ये रांगे की सिल्ली है और आपको यकीन दिलाऊं कि इतनी वजन है कि एक हाथ से उठाने में बहुत ज्यादा मेहनत लगानी पड़ रही है, कि इतना ज्यादा वजन है कि अगर चाहे कि थोड़ी देर हम रोक ले इसको हाथ में तो संभव नहीं, क्योंकि इतना ज्यादा इसका वेट है। क्योंकि अब तक मैंने लोहे भी उठाए हैं, लेकिन ये लोहे से कहीं ज्यादा वजनी है ये, जो कि इस बात की गवाही देती है कि कितनी मेहनत लगी होगी इसको बनाने। जी महाराज जी।
इसका चूर्ण है।
अच्छा
ये रांगा का चूर्ण है।
अच्छा,
हम्म, देखिए इसको।
थोड़ा हाथ लेकर दिखाए महाराज जी।
हम्म
ये ये जो आप तस्वीरें देखिए, रांगे का चूर्ण है, इसी चूर्ण को उस पत्थरों पर भरा गया है महाराज जी।
हम्म हम्म सब तार बनाकर हम्म।
देखिए सब तार बना है ये, तार बनाकर उनमें इन रंग की जो ये चूर्ण है, इसका जो चूर्ण है इसको उसमें भरा गया है और ये हमेशा के लिए जीवंत हो गए हैं इन पत्थरों पर जो आप तस्वीरें देख रहे हैं। महाराज जी इसकी आ, कितना रांगा लगा होगा इसको बनाने में?
इसमें कई टन रांगा रांगा है।
अच्छा, कितना टाइम लगा होगा इसको बनाने में?
बनाने में समय इकतीस से बन रहा है।
लगातार बन रहा है।
हाँ हाँ काम चालू है।
सन इकतीस लगातार बन रहा है।
चल रहा है।
अच्छा, और क्या महत्वता है यहाँ का महाराज जी?
इसमें महाराज का यथार्थ था कि माने कुछ समय ऐसा आएगा कि लोग पढ़ना लिखना पुस्तक किताब तो कहीं ये बना देंगे तो लोग भक्त आएँगे दर्शन करेंगे। दरस परस मंजन रूपाना हरे पाप का वेद पुराना। लोग आकर दर्शन करेंगे तो अखंड रामायण करने का फल मिलेगा।
महाराज जी का कहना है कि एक वक्त ऐसा जिस तरह से टेक्नोलॉजी बढ़ती चली जा रही है, लोग अब आधुनिकता की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। एक वक्त ऐसा आएगा जब लोग श्री रामचरितमानस तक नहीं पहुंच पाएंगे, कागज की कमी हो जाएगी। ऐसे कंडीशन में भी इन पत्थरों पर लिखे ये श्री रामचरितमानस के ये पवित्र शब्द लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करेंगे, भगवान श्री राम से सीधा जोड़ने का काम करेंगे। बहुत ही अच्छा प्रयास है ये भगवान श्री राम से जोड़ने का युवाओं को। बाबू यहाँ आ जाओ, अब यहाँ जाओ, अब मेरे पास आ जाओ, आओ। यहाँ पर कुछ बच्चे भी मेरे साथ बैठो। क्या नाम है आपका?
जी ओमकार दास।
ओमकार दास, पढ़ाई कर रहे हैं यहाँ पर श्री रामचरितमानस का पूरा ग्रंथ लिखा हुआ है, तो कुछ आता है आपको इसके विषय में?
जी। जी। जी।
आपको सुनाओ।
बंदौ गुरुपद पद्म परागा, सुरुचि सुवास सरस अनुरागा, अमिय मुरि मन चूरन चारु, समन सकल भव परिवार, सुकृति सुवास तन विमल विभूति, मंजुल मंगल मोद प्रसूति, जन मन मुकुल मुकुल मलहरनी, किए तिलक गुण बस, श्री गुरु पद नख मणिगण ज्योति, सुमरत दिव्य दृष्टि है।
सुंदरकांड का श्लोक आता है बाबू आपको?
जी।
अच्छा, नहीं आता है? आता है?
जी नहीं।
नहीं आता है। ये बताइए कब से हो यहाँ पे आप?
जी अभी दो साल हो रहे हैं।
दो साल हो रहे हैं। क्या चीज शिक्षा ले रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं?
जी अभी वो पढ़ाई शिशु मंदिर जाते हैं।
अच्छा अच्छा। भगवान श्री राम से क्या सीखने को मिलता है आपको?
भगवान श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम थे।
अच्छा, अपने जीवन में धारण कर रहे हैं उनको?
जी। जी।
आ, बाबू आपका क्या नाम है?
श्याम बिहारी।
श्याम बिहारी कहाँ से हो बाबू?
बिहार से।
बिहार से। कब से शिक्षा ले रहे हैं?
न हम घूमने के लिए आए।
घूमने के लिए आए हैं।
हाँ।
भगवान श्री राम को आप कितना खुद पे धारण कर रहे हैं? भगवान श्री राम को अपने अंदर कितना आप समाहित करते हैं कि भगवान मेरे अंदर मुझे पढ़ने की शिक्षा दो, मुझे आगे बढ़ाओ?
बहुत।
तो ये छोटे छोटे बच्चे हैं जो सीधा भगवान श्री राम को अपने स्वयं में धारण कर रहे हैं। हर व्यक्ति चाहता है कि मैं भगवान श्री राम के आदर्शों को अपने अंदर ग्रहण करूं। शायद यही सोच है बच्चों में जो आज ये भगवान श्री राम से सीधा जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं। महाराज जी मैं आपसे फिर से जुड़ूंगा। जिस तरह से लोग आज कंप्यूटराइज होते चले जा रहे हैं, विज्ञान के युग में भागते चले जा रहे हैं, पश्चिमी सभ्यता में भागते चले जा रहे हैं, अब क्या लग रहा है कि इससे एक अलग जगह के लोग जुड़ेंगे भगवान राम से?
हाँ, आते हैं लोग दर्शन करने, काफी भीड़ होती है, आते हैं, आना जाना लगा रहता है।
अच्छा।
जिनकी श्रद्धा है वो आते हैं।
अच्छा, पहले की अयोध्या में और अब की अयोध्या में कितना परिवर्तन देख रहे हैं?
बहुत परिवर्तन, बहुत परिवर्तन है।
इसका श्रेय किसको देंगे, क्या-क्या परिवर्तन देखने को मिल रहा है?
श्रेय तो योगी और मोदी जी की जाएगा ना। श्रेय जो है उन्हीं का अथक प्रयास किए अयोध्या विश्व विख्यात हुआ। यही दोनों के हैं।
क्या परिवर्तन देख रहे हैं पहले से? मैं पहले जैसे जीर्ण शीर्ण सी अवस्था में अयोध्या हुआ करती थी, अचेतावस्था में थी, अब कैसा लग रहा है?
अब तो चैतन्य अवस्था में है। हाँ सभी सभी
अभी आप बता रहे थे कि भागवत कथा भी कहीं लिखी जा रही है दीवारों पर।
भागवत लिखा हुआ है चौदह हज़ार हो गया है चार हज़ार बाकी है।
अच्छा, अभी उसका काम चल रहा है।
हाँ हाँ।
हमारे दर्शकों को भी दिखाएं आप किस तरह से तैयारियां हैं।
हाँ चलिए।
जिस तरह से श्री रामचरितमानस की चौपाइयां अंकित की गई हैं, बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पर श्रीमद् भागवत की वांग्मयी जो वो है शब्द है वो यहाँ पर उसको स्थापित किया गया है। आपको वो भी दिखाएंगे। पूरी तरह से ये जो मंदिर है ये आस्था का केंद्र है। यहाँ से यहाँ की जो हवाएं स्पर्श करके निकलती हैं वो भी राम नाम का गान करती हैं। अब आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से श्री रामचरितमानस के बाद यहाँ पर पूरी श्री रामचरितमानस दीवारों पर अंकित की गई है। और अब आपको वो तस्वीरें दिखाएंगे जहां पर आपको ये देखने को मिलेगा कि किस तरह से श्रीमद् भागवत गीता और श्रीमद् भागवत को यहाँ पर शब्दों में पिरोकर दीवारों पर अंकित किया जा रहा है। ये जो दीवार है यहाँ पर श्रीमद् भागवत कथा का पूरा वर्णन किया गया है। एक एक श्लोक को यहाँ पर प्रतिष्ठित किया जा रहा है। आपको मैं दिखाऊंगा कहाँ से शुरू होती है। महाराज जी अब थोड़ा आप बताएंगे कि कहाँ से शुरू होती है। जी देखिए, ये यही से श्रीमद् भागवत कथा का आरंभ होता है, प्रथम स्कंद। देखिए यहाँ से प्रथम स्कंद शुरू होता है। और महाराज जी कैसे कैसे इसके
इसी तरह से ये ऐसे ऐसे चल रहा है ऐसे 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 देखिए ऐसे चल रहा है।
जी जी
ऐसे ऐसे होते हुए ऊपर तक ले वहाँ चला गया है।
अच्छा
चौदह हज़ार श्लोक लिख चुका है चार हज़ार बाकी है।
अच्छा।
हाँ।
देखिए इनके इस जो आप ये मंदिर देख रहे हैं, इस मंदिर के दीवारों पर श्रीमद् भागवत गीता लिखी गई है, श्रीमद् भागवत पूरी लिखी गई है। यहाँ पर पूरे यहाँ पर जितने स्कंद हैं सभी को पूरा यहाँ पर वर्णित किया गया है। और जो यहाँ पर दीवार अभी कुछ अभी जो आ, कुछ खंड है उसका अभी लिखना बाकी है। यहाँ पर भी एक खूबसूरत मंदिर आपको देखने को मिलने वाला है जहाँ पर बांके बिहारी लाल राधा रानी के साथ यहाँ पर विराजमान है अपने भक्तों को आशीर्वाद देने के लिए। जिस तरह से श्रीमद् भागवत भगवान कृष्ण की लीलाओं के बारे में बताता है, किस तरह से जीवन जीने की शैली को बताता है, आपको यहाँ पर सभी तस्वीरें देखने को मिलने वाली है। यहाँ से क्या मैसेज आता है महाराज जी?
यहाँ से मैं ऐसे जो जनता आती है सब अपना घर में पुस्तक खरीद के ले जाते हैं दुकान से। हाँ।
यहाँ पे उनको दीवारों में देखने को मिलता है। मिलाकर जो अनूप जलोटा के भजन की पंक्तियां थी, जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। यहाँ पर भगवान श्री राम भी आपको मिलने वाले हैं और भगवान श्री कृष्ण भी मिलने वाले हैं। यहाँ की दीवार आपको सीधा भगवान श्री राम से स्पर्श कराएगी, यहाँ की दीवार सीधा आपको कन्हैया लाल से मिलाएगी। ये सभी तस्वीरें आपको रामनगरी अयोध्या में देखने को मिलने वाली हैं। एक ऐसी जगह जहां पर आपको भक्ति, वैराग्य और आस्था का अनूठा संगम देखने को मिलने वाला है।
यहाँ के रोम रोम में भगवान श्री राम विराजते हैं। ये वही मिट्टी है जहाँ पर रामलला खेले थे, पले थे, बड़े थे और उन्होंने तमाम लीलाएं की और अंत में सभी को एक खूबसूरत मैसेज खुश रहने का आशीर्वाद देकर गोलोकवासी हो गए। लेकिन आज भी मान्यता है कि यहाँ के कण-कण में राम विराजित हैं, यहाँ कण-कण में भगवान श्री कृष्ण विराजित हैं, यहाँ के कण-कण में हनुमान जी महाराज विराजित हैं, क्योंकि अयोध्या के कोतवाल हनुमान जी महाराज हैं। ऐसी ही खबरों के लिए बने रहिए आप मेरे साथ। इंडिया न्यूज के लिए अनिल मिश्रा, अयोध्या।
तो वहीं दूसरी ओर आयोजित होने वाले भरतकुंड महोत्सव की तैयारी रामनगरी में जोरों शोरों से चल रही है। भरतकुंड महोत्सव के 26वें संस्करण के लिए भरत सरोवर के किनारे भूमि पूजन भी हो गया है और जिस बार भरतकुंड महोत्सव का आयोजन 7 नवंबर से 13 नवंबर 2024 तक होने वाला है और इस बार कार्यक्रम का शुभारंभ 7 नवंबर को सुबह 9 बजे से किया जाएगा, जिसमें 11,000 महिलाएं एक साथ दरदरिया पूजन करेंगे। साथ में अपने आप में ये बड़ा रिकॉर्ड होगा। रघुकुल फाउंडेशन के सहयोग से 121 फीट की अगरबत्ती भी जलाई जाएगी। तो वहीं ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है और इन दोनों रिकॉर्ड के लिए गिनीज बुक की टीम रामनगरी पहुंच गई है।
22 जनवरी को भगवान श्री राम जब भव्य, भव्य मंदिर में विराजमान हुए तो जितनी खुशी अयोध्या वासियों को हुई उससे कहीं ज्यादा भरत जी को खुशी हुई होगी, क्योंकि 14 वर्षों तक उन्होंने इंतजार किया कब भगवान श्री राम अयोध्या आएंगे और वो अपने राज सिंहासन पर विराजमान होंगे। यहाँ तो पूरे 500 वर्ष इंतजार करना पड़ा है भरत जी को, भरत जी के साथ साथ पूरे राम को मानने वालों को, और आज रामलला भव्य मंदिर विराजमान है। तो ऐसे में मैं पहुंचा हुआ हूँ, अ, भरत जी की उस तपोस्थली भरत कुंड, जहां पर, अ, भरत कुंड महोत्सव अपने, अ, शबाब पर होने वाला है, क्योंकि आज उसका भूमि पूजन हुआ है और यहाँ पर कुछ मातृ शक्तियां हैं, मैं उनसे जानूंगा कि कितनी तैयारियां हैं और इस बार का ये जो, अ, यहाँ पर, अ, महोत्सव होने जा रहा है, क्योंकि रामलला विराजित हो चुके हैं, कितना उत्साह है। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जैसे कि रामलला जी स्थापित हुए तो एक जैसे हम एक एग्जाम्पल देना चाहें घर में जैसे हम लोगों के यहाँ शादियाँ होती हैं तो पूरा परिवार पूरा रिश्तेदार सब उत्साहित रहते हैं उस कार्यक्रम को लेकर। विभिन्न प्रकार की तैयारियां करते हैं, कोई नाच में, कोई गाने में, हर तरीके से पहनने में, साज सजावट में। तो वैसे ही विभिन्न प्रकार के जैसे कि आपको हमारे अमरीश भैया ने अवगत कराया है, विभिन्न प्रकार के यहाँ और भी कार्यक्रम हैं जो हमारे संस्कृति विभाग से भी हैं और हम लोगों की भी तरफ से बहुत सारे कार्यक्रम यहाँ होने हैं, विद्यालय कार्यक्रम भी होने हैं और मातृशक्तियों द्वारा यहाँ दुरदुरिया होना है जो कि इस बार गिनीज बुक रिकॉर्ड भी होना है और छठ पूजा भी होनी है और भी कई तरीके से बच्चों को यहाँ गरबा महारास होना है जो मत मातृशक्तियों द्वारा ही होना है, शक्तियों का आह्वान होना है। तो जैसे कि ये हम लोग का मान्य मानना है कि पूजा से ही सारी चीज़ें प्रारंभ होती हैं और उस पूजा के ही जैसे आज की भूमि पूजन हुआ और जब ये महोत्सव हमारा स्टार्ट होना है तो सर्वप्रथम यहाँ मात ग्यारह हजार मातृशक्तियों द्वारा दुरदुरिया पूजा होके तभी स्टार्ट होगा।
तो कहते हैं कि जब कोई आस्था का केंद्र हो, वहाँ पर मातृ शक्तियाँ अगर शामिल हो गए तो यह यकीन मानिए कि वो कार्यक्रम बहुत ही दिव्य, बहुत भव्य होने वाला है। और कार्यक्रम क्या विस्तृत श्रृंखला है, मैं उसको भी जानने का प्रयास करूँ। उससे पहले मैं आपको तस्वीरें दिखाना चाहूँगा किस तरह से तैयारियाँ हैं इस महोत्सव की और कितनी व्यापक तैयारियाँ। देखिए, हवन हुआ है अभी कुछ देर पहले, यहाँ पर भूमि पूजन का कार्यक्रम हुआ है। वैदिक पुरोहित ने जो वेद मंत्र हैं उसके द्वारा यहाँ पर सभी देवताओं को आमंत्रित किया और यहाँ पर बहुत विधिवत तरीके से पूजन का कार्य संपन्न हुआ, भूमि पूजन कार्य संपन्न हो गया। और क्या कार्यक्रम होने हैं, क्या क्या कार्यक्रम होने हैं, इसके बारे में हम जान, जानना चाहेंगे। भैया बहुत बहुत क्या नाम है आपका और क्या जिम्मेदारियाँ हैं?
जी, मेरा नाम अमरीश चंद्र पांडे है और इस भरत कुंड महोत्सव का मैं संस्थापक सचिव हूँ।
अगर कार्यक्रम की बात की जाए, क्या क्या कार्यक्रम होने हैं?
कार्यक्रम एक तो सबसे जो गौरवशाली कार्यक्रम हमारा प्रतिवर्ष होता है दुरदुरिया पूजन। मैंने बताया कि ग्यारह हजार मातृ शक्तियाँ एक साथ यहाँ से लेकर के पूरे भरत कुंड में फैल करके बैठती हैं और एक साथ में सामूहिक दुरदुरिया पूजन करती हैं। ये बहुत ही हमारा गौरवशाली प्रोग्राम है और हर्ष की बात है कि इस बार गिनीज बुक में भी ये शामिल किया जा रहा है। गिनीज बुक की टीम इसको वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल करने के लिए आने वाली है। और इसके अलावा भरत सरोवर का जो घाट है उस पर हम शाम को सात तारीख को छठ पूजा मनवा रहे हैं। बहुत सारी महिलाएँ आ रही हैं, घाट को सजाया जाएगा, तमाम तरीके के सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित होंगे, छठ पूजा है। दूसरे दिन आठ तारीख को हम कहें तो पतंगबाजी जो लुप्त प्राय है, उस पतंगबाजी प्रतियोगिता का आयोजन हम यहाँ उत्तरायण पर्व की थीम के अंतर्गत कर रहे हैं। शाम को 2100 बालिकाओं द्वारा जो गरबा का ओरिजिनल स्वरूप है, शक्ति की आराधना का, उसमें कोई पुरुष भाग नहीं लेता है, बच्चियां जो है 1100 बच्चियां एक साथ सामूहिक डांडिया नृत्य करेंगी।
बताया जा रहा है कि आप इस बार दो दो गिनीज बुक की तैयारियों में हैं, अगर उन दोनों की बात की जाए तो क्या क्या है?
एक तो हमारे यहाँ रकुल फाउंडेशन के सहयोग से 121 फीट की अगरबत्ती का प्रज्वलन होना है सात तारीख को 10 बजे। तो अगरबत्ती आ भी रही है, लखनऊ तक पहुंच चुकी है। तो एक तो वो Guinness book of world record है और दूसरा जो एक साथ ये दुरदुरिया पूजन की सामूहिक संख्या के मामले में हम रिकॉर्ड स्थापित करने वाले हैं, Guinness book of world record स्थापित करने वाले हैं। ये दो तरीके का रिकॉर्ड जो है बनने की संभावना हमारा है, क्योंकि टीम
अगर बात की जाए कार्यक्रम, लगभग कितने कार्यक्रम होने हैं, अगर सूचीबद्ध किया जाए तो लगभग कितने कार्यक्रम यहाँ पे इस बार होने वाले?
सूचीबद्ध करने की अगर बात करें तो सरकार के आठ विभिन्न विभागों से लेकर के और प्राइवेट जो कार्यक्रम है सबको मिला करके करीब 104 कार्यक्रम के आसपास जो है सात दिनों में इस भरतकुंड के महोत्सव के मंच पर आयोजित होने वाले हैं।
देखिए किस तरह से तैयारियाँ हैं, आपको हम तस्वीरें लगातार दिखा रहे हैं। जो तैयारियाँ हैं बहुत व्यापक हैं और इस बार किसको किसको बुलाया गया ये भी मैं भैया जानने का प्रयास करूँगा कि इस बार कार्यक्रम में किसको किसको चीफ गेस्ट में बुलाया गया है, कौन कौन अतिथि होने वाले।
जी, सर्वप्रथम तो हम उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री हम लोगों ने माननीय योगी आदित्यनाथ जी को दिया है, इनवाइट किया है, उनको बुलाया हुआ है। और इसके साथ ही दोनों उप मुख्यमंत्री जो हमारे उत्तर प्रदेश के हैं, माननीय श्री ब्रजेश पाठक जी और श्री केशव प्रसाद मौर्य जी, उनको हमने बुलाया है। श्री स्वतंत्र देव सिंह जी को हमने बुलाया है। और आ, आ, हमारे जो प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री हैं युवा मोर्चा के हर्षवर्धन सिंह जी, वो भी उद्घाटन कार्यक्रम में हमारे शामिल होंगे। इसके साथ ही पूर्व सांसद लल्लू सिंह जी हैं और इस अयोध्या जनपद के जितने भी विधायक हैं, माननीय विधायकगण, उन सभी को हम लोगों ने बुलाया है अतिथि के तौर पर।
तो ये तैयारियाँ हैं, ये छब्बीसवां भरत कुंड महोत्सव है। ये महोत्सव इसलिए भी खास हो जाता है क्योंकि इस बार रामलला भव्य मंदिर में विराजमान है। पहले जो इंतजार था, भरत जी चौदह वर्षों तक इंतजार करते रहे कि कब मेरे रामलला आएँगे और भव्य राज सिंहासन पर विराजमान होंगे। इधर तो 500 वर्षों का इंतजार रहा है। 500 वर्ष उन्होंने इंतजार किया कि कब मेरे भैया आएँगे और उनको एक राजमहल मिलेगा। इस बार वो राजमहल मिल चुका है और वो अपने मंदिर में विराजमान हो चुके हैं। तैयारियाँ बहुत ही व्यापक हैं। इस बार दो दो गिनीज बुक की तरफ अग्रसर है ये भरत कुंड महोत्सव। जो जिम्मेदार हैं वो लगातार मेहनत कर रहे हैं कि इस बार जिस तरह से रामलला भव्य मंदिर विराजमान हो गए हैं, पूरा देश जश्न मना रहा है। तो ऐसे में जो भगवान श्री राम के प्रिय अनुज रहे हैं भरत जी, उनकी तपोस्थली से भी एक अच्छा मैसेज विश्व को जाएगा, तो यकीन मानिए सभी को बहुत ज्यादा आनंद आने वाला है। हमारे साथ मोहन जी बैठे हुए हैं, ब्रजमोहन जी, बहुत अच्छे कंठ के मालिक। मैं चाहूँगा थोड़ा आप सुनाइए क्योंकि वक्त ये बहुत खुशी का है।
सजा दो घर को गुलशन सा, अवध में राम आए हैं। अवध में राम आए हैं और ये ग्रामीणांचल है, ये शहर से 16 किलोमीटर की दूरी पे बड़ा सुंदर सा ये दिव्य स्थान है भरत कुंड नंदीग्राम। क्योंकि ये जो बड़े बड़े आयोजन होते हैं ये शहर से जुड़े हुए रहते हैं ज़्यादातर। आप कोई भी बड़े आयोजन देखेंगे, चाहे वो लखनऊ में महोत्सव हो, चाहे अयोध्या में महोत्सव हो, अम्बेडकर नगर में हो, चाहे बस्ती हो, चाहे दिल्ली में कोई बड़ा महोत्सव हो, सब शहर से जुड़े होते हैं। केवल एक ये भरतकुंड महोत्सव है जो ग्रामीण से जुड़ा हुआ है। और छोटे छोटे जो उत्सव होते हैं, हमारे देश की संस्कृति है, उसको एक महोत्सव का रूप दिया जाता है। महामहोत्सव एक मंच पे लाने की कोशिश की जाती है कि ग्रामीण के लोग भी जान सकें कि असम में क्या संस्कृति है, केरल में क्या संस्कृति है, गुजरात की क्या संस्कृति है, पंजाब की क्या संस्कृति है, मध्य प्रदेश की क्या संस्कृति है। हर आदमी जा करके उसको देख नहीं सकता है, इसलिए वहाँ की छोटी छोटी चीज़ों को ला करके हम एक मंच पे एकत्रित करते हैं और अपने समाज और अपने लोगों को उसको दिखाने की करते हैं कि हमारा देश विभिन्न संस्कृतियों से भरा हुआ है, बहुत खूबसूरत से भरा हुआ है, यहाँ खूब आनंद है। क्योंकि ये भरत जी की तपोस्थली है, तो जब भरत जी की तपोस्थली है तो यहाँ पे ऊर्जा का एक स्रोत है और जहाँ ऊर्जा होती है वहाँ सकारात्मक सोच होती है, वहाँ अच्छे कर, काम होते हैं। तो भरतकुंड महोत्सव इस दिशा में आगे बढ़ रहा है। सभी भारत की छोटी छोटी संस्कृतियों को जोड़ करके भरतकुंड महोत्सव में एकत्रित करके सभी के पास इसको पहुंचाएगा कि चेटीचंड क्या होता है, बिहू क्या होता है, लोहड़ी कैसे मनाई जाती है, उत्तरायण पर्व कैसे मनाया जाता है, दशहरा कैसे मनाया जाता है। ये सारी चीज़ें हम भरतकुंड महोत्सव में करेंगे और लोगों तक पहुंचाएंगे, लोगों तक दिखाएंगे कि हमारी संस्कृति है और इस संस्कृति के हिसाब से ही देश में और समाज में रहना है, परिवार के साथ रहना है, इसलिए महोत्सव किए जाते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
देखिए किस तरह से तैयारियाँ हैं। ये पूरा प्रांगण है जो मैं आपको तस्वीर दिखा रहा हूँ, ये पूरा प्रांगण है जहाँ पर तैयारियाँ जोर शोर से की जा रही हैं। अभी कुछ ही देर पहले यहाँ पर दांडिया की तैयारियाँ हो रही थी। किस तरह से तैयारियाँ हैं, कौन-कौन गेस्ट आएंगे, ये तो आप तस्वीर देख ही चुके हैं। अब और जानने का प्रयास करेंगे कि जो इसके अध्यक्ष हमारे साथ मौजूद हैं, कितनी व्यापक तैयारियां हैं, क्योंकि इस बार रामलला भव्य मंदिर विराजमान हो चुके हैं। भरत जी ने चौदह वर्षों तक इंतजार किया था भगवान श्री राम के आने का, इधर तो पाँच सौ वर्षों का इंतजार पूरा हुआ है। भरत जी के साथ साथ पूरा विश्व खुशियां मना रहा है। भरत कुंड में कितनी तैयारियां इस महोत्सव के लिए?
भरत कुंड में बहुत व्यापक तैयारी है। हम लोग छः महीने से लगे हुए हैं कि इस महोत्सव को बहुत बड़ा आयोजित करना है। और जैसे अयोध्या में रामलला के मंदिर के विराजमान होने पर, मंदिर में विराजमान होने पर जिस तरह का उल्लास रहा, उस तरह का उल्लास यहाँ भी दिखाई पड़ेगा आपको सात नवंबर से।
अच्छा, गिनीज बुक की नाम बात सामने आ रही है कि इस बार ये भरत कुंड महोत्सव दो दो गिनीज बुक में अपना नाम शुमार कराएगा। ये तैयारियां बता रही हैं कि कितनी व्यापक तैयारियां हैं, कितनी खुशी है।
भाई बहुत खुशी हम लोगों को। एक हमारे यहाँ दुरदुरिया पूजन होगा जो अपने आप में अनूठा होता है हमेशा। इस बार बहुत बड़ी तैयारी है। ग्यारह हजार से अधिक मातृ शक्तियों द्वारा दुरदुरिया पूजन का कार्यक्रम होगा और हमारे पास ग्यारह हजार की संख्या भी आ चुकी है और पूरी लिस्ट है। और हम आज
अच्छा, ये हो गया पहला, और दूसरा क्या है ऐसा जो गिनीज बुक में नाम जाएगा?
दूसरा, हम यहाँ पे एक 121 फीट की अगरबत्ती लग रही है जो अपने आप में अनूठी होगी और हमारे इसी पंडाल में लगेगी और वो भी एक गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड।
सहयोग की बात की जाए तो कहाँ कहाँ से आपको सहयोग मिल रहा है उसके बीच में?
हमको संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार से, उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र इलाहाबाद से और पर्यटन विभाग उत्तर प्रदेश सरकार से, संस्कृति मंत्रालय उत्तर प्रदेश सरकार से, दूरदर्शन से और केंद्रीय संचार ब्यूरो से और छत्तीसगढ़ सरकार से, मध्य प्रदेश सरकार से हमको सहयोग मिल रहा है।
तो आप इसी इन्हीं बातों से जान चुके होंगे कि तैयारियां कितनी व्यापक है। इस बार भरत कुंड महोत्सव देश ही नहीं विदेशों तक अपनी छाप छोड़ने वाला है। तैयारियां लगातार चल रही हैं, दिन रात मेहनत किया जा रहा है कि जो ये इस बार का भरतकुंड महोत्सव होने वाला है बहुत ही व्यापक, क्योंकि इस बार अयोध्या के राजा राम अपने राज सिंहासन पर विराजित हैं, जन जन के आराध्य अपने भव्य मंदिर में विराजित हैं। तो ऐसे में भरतकुंड महोत्सव भी खासा उत्साहित है, क्योंकि भगवान श्री राम के प्रिय अनुज भरत जी की तपोस्थली है ये। तो ऐसे में तैयारियां बहुत व्यापक है। और खबरों के लिए बने रहे मेरे साथ इंडिया न्यूज के लिए अनिल मिश्रा, अयोध्या।